Welcome to voice of English literature. Viewers, आज का टॉपिक हमारा Parts of Speech है, जो कि एक इंतहाई अहम टॉपिक है, क्योंकि ये किसी भी ज़बान का एक इंटीग्रल पार्ट यानी लाजमी हिस्सा है। व्यूअर्स, ये वीडियो Parts of Speech हमने सिलसिलेवार रखी है और ये इस सिलसिले की पहली वीडियो है, क्योंकि ये एक लेंथी टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, तो हमने इसे पार्ट्स में डिवाइड कर लिया गया है ताकि आपको समझने में बहुत आसानी हो। तो चलें वीडियो की जानिब चलते हैं। Parts of speech, बोलने के हिस्से। अब बोलने के हिस्से क्या होते हैं, इसे हम एक, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये एक बर्गर है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं? Bun, cucumbers, cheese, ketchup, beef, etcetera etcetera. तो ये सब क्या है? पार्ट्स ऑफ बर्गर। सबको मिलाया तो बर्गर बन गया। इसी तरह Noun से लेके आर्टिकल तक सब पार्ट्स हैं, मिलाएं तो लैंग्वेज बन जाती है जो हम बोल लेते हैं। तो अब आपको समझ में आया कि Parts of Speech क्या है? वैसे ही जैसे पार्ट्स ऑफ बर्गर हैं, बिल्कुल सेम। तो अब हम Parts of Speech की तरफ चलते हैं। Parts of speech देखा जाए तो ये नाइन है। Noun, pronoun, verb, adjective, adverb, conjunction, preposition, interjection and article. तो अब हम फर्स्ट देखते हैं Noun. Noun क्या है? Noun की हमें बचपन से definition बहुत ही अच्छी तरह से याद है, तो हम उस definition को पहले देखते हैं। Noun, noun is the name of person, place, animal और थिंग। यही definition है ना जो हमें बचपन से बहुत अच्छी तरह याद है, तो आज इसे समझ भी लेते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं अपनी दुनिया की तरफ। हम अगर हम इस दुनिया को देखते हैं तो हमें क्या नज़र आता है? पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग, यही सब हैं इस दुनिया में, और क्या है? और इन सब के नाम भी हैं, क्योंकि हमें अगर इनके नाम नहीं पता होंगे तो हम इन्हें पहचानेंगे कैसे? तो इन सब के नामों को Noun कहा जाता है, सिंपल। तो हम ये भी कह सकते हैं कि noun is the name of everything. Noun part of speech का सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। जिस तरह हमने आपको बर्गर दिखाया था, तो उस बर्गर में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या थी? बन। तो Noun भी बन का रोल अदा करता है। जैसे आप सेंटेंस का स्ट्रक्चर देखें तो हम क्या रूल फॉलो करते हैं? Subject plus verb plus object. अब इसमें सब्जेक्ट क्या है? Noun. वर्ब अलग है, फिर ऑब्जेक्ट क्या आता है? वो भी Noun.
यहाँ प्रोनाउन भी ये हो सकते हैं, लेकिन हम वो आपको प्रोनाउन की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो Noun जो है वो कितना इंपॉर्टेंट है ये आपको पता चल गया है। अब हम इसकी types की तरफ चलते हैं। ये टाइप आपको कंफ्यूज करने के लिए नहीं बनी गई, बल्कि ये इनको कैटेगराइज करने के लिए बनाई गई हैं। अब जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी दुनिया और फिर इतने सारी चीज़ें, इतने सारे एनिमल्स, इतने सारे इंसान और इन सारे इंसानों के नाम। अब इन सारे नामों में हमें आसानी हो जाए इसलिए इनकी types बना दी गई हैं। तो आप कंफ्यूज ना हो, बहुत ही आसान चीज़ है। अगर हम इसको देखेंगे तो हमें खुद समझ में आएगा, हमें याद करने की ज़रूरत नहीं है इन types को। ये types तो हम खुद बना लेंगे। अब आप देखिए, types of noun. First, common noun. अब common noun क्या है, सबसे पहले definition देखते हैं। Common noun is a name of a general items. Common nouns are not capitalized unless they come at the beginning of a sentence. अब क्या है common noun है क्या? जनरल चीज़ों के नाम, यानी कि बहुत सारी चीज़ों के हम एक ही नाम से उनको पहचान के लिए रखते हैं। और दूसरी जो इसमें ख़ास बात यह है कि common noun जो है वो कभी भी कैपिटल से स्टार्ट नहीं होता। हाँ, अगर बिगनिंग में आ जाए, स्टार्ट में आ जाए, तो हम उसको कैपिटल लेटर से लिखेंगे, अदरवाइज़ वो स्मॉल से आता है। अब common noun नाम है आम चीज़ों का, जो चीज़ें एक तरह की हमें नज़र आएँ, स्पेसिफिक ना हो, उन्हें हम common noun कहते हैं। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। अब जैसे कि एक कार है, अब इसका स्ट्रक्चर आप देखें तो हम क्या कहेंगे, इस तरह का स्ट्रक्चर दिखने वाली तमाम चीज़ें कार कहलाती हैं। या बॉय, अब यहाँ ये स्ट्रक्चर आप देखें तो हम इस तरह का स्ट्रक्चर देखने वाले को कह देंगे कि ये बॉय है, कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है। या फिर सिटी, अब दुनिया में बहुत सारे सिटीज़ हैं, तो सिटी को हम कैसे पहचानेंगे कि जिस जगह बिल्डिंग्स हों, भारी गाड़ियाँ चलती हों, लोग रहते हों, तो हम इसे क्या नाम देते हैं, सिटी का नाम दे देते हैं। और एग्जाम्पल्स देखते हैं, country, teacher, doctor, buildings, home, etcetera etcetera. तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल जो है हम इस तरह के एक स्ट्रक्चर को देखने वाली चीज़ों को हम common noun का नाम दे देते हैं। सेकंड देखते हैं proper noun. A proper noun is a specific name, not general, for a particular person, place or thing. It always starts with capital letter. अब देखें तो proper noun common noun का बिल्कुल ऑपोजिट है। प्रॉपर का मतलब ख़ास, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक नाम किसी भी चीज़ का, मतलब जर्नल ना हो। और ख़ास बात यह है कि ये हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होगा। जैसे common noun स्टार्ट होता है हमेशा, अगर स्टार्ट में है, बिगनिंग में है, तो वो कैपिटल लेटर से होगा, वरना स्मॉल लेटर से।
अब यहाँ पे हम एग्जाम्पल देखते हैं, कराची। अब कराची अगर सिटी की बात की जाए तो सिटी तो कोई भी हो सकता है, लेकिन यहाँ हम एक स्पेसिफिक सिटी कराची की बात कर रहे हैं। proper noun को common noun से अलग करने की ज़रूरत क्यों पेश आई? अगर हम कराची की बात करना चाहते हैं और हम सिर्फ वर्ड सिटी लिख देते हैं तो कोई कैसे समझेगा कि बात कराची की कर रहे हैं। इसलिए proper noun जो है वो स्पेसिफिक करने के लिए बेइंतहा ज़रूरी है। और एग्जाम्पल्स देखते हैं। मैकडोनल्ड्स। अब रेस्टोरेंट तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमें तो किसी स्पेसिफिक रेस्टोरेंट का नाम लेना है तो मैकडोनल्ड। इसी तरह कंट्री पाकिस्तान, कंट्रीज़ बहुत सारे, लेकिन अगर स्पेसिफिक किसी का नाम लेना है तो पाकिस्तान। अली, नाम तो बहुत सारे हैं, लेकिन स्पेसिफिक अगर हम नाम लेना चाहते हैं तो हम कहेंगे अली। इसी तरह विलियम शेक्सपियर, राइटर लिखेंगे तो वो एक common noun हो जाएगा, लेकिन अब हमें स्पेसिफिक राइटर की बात करनी है विलियम शेक्सपियर की, तो ये एक proper noun है। इसी तरह English लैंग्वेजेस बहुत सारी हैं, लैंग्वेज लिखेंगे तो वो common noun हो जाएगा और English लिख देंगे तो वो एक proper noun हो जाएगा। तो ये proper noun आपको होप के समझ आ गया होगा। अब चलते हैं थर्ड, collective noun. Definition देखते हैं। A collective noun is a collection of things taken as a whole, such as group, which can be applied to people or animal or thing, etc. Collective noun वो Noun है जिसमें नाम एक लिया जाए लेकिन उसमें ज़्यादा चीज़ों को बताया जाए। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, a band of man, a galaxy of stars, a host of daffodils. बहुत सारी चीज़ें एक ही नाम में। अब आप ये सोचेंगे कि common noun में भी तो यही सारी चीज़ें थीं कि नाम एक था और चीज़ें बहुत सारी, बिल्कुल थीं, तो फ़र्क क्या है? फ़र्क यहाँ पर जो बहुत ही बड़ा फ़र्क है वो है ग्रुप का। common noun में ग्रुप नहीं था, यहाँ किसी भी चीज़ का ग्रुप बताया जाएगा। अगर बैंड बताया जा रहा है, अ बैंड ऑफ मैन, तो common noun में सिर्फ मैन थे, बैंड नहीं थे। इसी तरीके से और एग्जाम्पल देखते हैं, आर्मी, स्कूल, क्राउड, क्लास वगैरह वगैरह। फोर्थ पे चलते हैं, abstract noun. It describes an idea, quality और state. Example, truth, happiness, love, war, peace. अब जो चीज़ें हमें नज़र ना आएँ लेकिन एग्जिस्ट करती हों, जैसे हैप्पीनेस हमें नज़र नहीं आती लेकिन हमें पता है कि खुशी होती है, एग्जिस्ट करती है। फ्रेंडशिप या कोई भी रिश्ता नज़र नहीं आता लेकिन एग्जिस्ट करता है, तो ये तमाम चीज़ें क्या कहलाती हैं? Abstract noun.
फिफ्थ पे चलते हैं, Material noun. Material noun के दो नाम हैं, Material noun और कॉन्क्रीट Noun. नाम से ही पता चलता है कि ये किसी मवाद या मटेरियल के नाम को कहते हैं। definition देखते हैं। Material noun is the name of substance from which things are made. Example क्या है? गोल्ड, आयरन, कॉटन, प्लास्टिक। अब मटीरियल क्या है? वो Noun जो नाम बताए किस चीज़ का, सब्सटेंस का, जो किसी चीज़ से बना हुआ हो, जिससे चीज़ें बनती हों। जैसे कि गोल्ड है, उससे बहुत सी चीज़ें बनती हैं, आयरन है, इससे चीज़ें बनती हैं, कॉटन, कॉटन से कपड़े बनते हैं, बहुत सी चीज़ें बनती हैं, प्लास्टिक है, प्लास्टिक से पूरा फर्नीचर बनता है और भी बहुत सी चीज़ें बनती हैं। तो इस तरह के सब्सटेंस से बनी हुई चीज़ों को हम कहते हैं Material noun. सिक्स्थ पे चलते हैं, काउंटेबल Noun. काउंटेबल Noun क्या है? It is the name of those things which can be, which can easily count. मतलब वो चीज़ें जो हम काउंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं क्या है। अब हम यहाँ देखते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ों के नाम हैं जिन्हें हम आसानी से गिन सकते हैं। Apple, carrot, eggs, fries, burger, hot burger, candies, sandwiches, etcetera etcetera. Next पर चलते हैं हम सेवेंथ। सेवेंथ इसकी टाइप क्या है? अनकाउंटेबल Noun. ये बिल्कुल अपोजिट है काउंटेबल का। किस तरह से? definition देखते हैं। It is the name of those things which can not count. मतलब वो चीज़ें जो हम काउंट ही ना कर सकें, गिन ना सकें। एग्जाम्पल्स क्या है? Bread, cereal, cheese, flour, jam, jam, juice, meal, milk, rice, salt, soup, sugar, tea, water, chocolate, butter, etcetera etcetera. बहुत सारी चीज़ें जो हम ना गिन सकें। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते और ये सब आती हैं अनकाउंटेबल Noun में। Noun आपको क्लियर हो चुका होगा और उसकी types भी। अब आगे कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। अगर ये पॉइंट आपको क्लियर हो जाते हैं तो आप कोई भी टेस्ट, किसी भी टेस्ट में, किसी कंपटीशन टेस्ट में या आपके किसी एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो आप इन पॉइंट्स को बहुत ही ध्यान से सुनना है आपने। Number one, singular noun looks like plural. बहुत सारे ऐसे Noun होते हैं जो होते सिंगुलर हैं लेकिन हमें देखने में वो प्लूरल लगते हैं। और फिर हम क्या गलती करते हैं कि सिंगुलर Noun के साथ हम अगर हमें हेल्पिंग वर्ब दिया गया है लगाने के लिए तो हम वहाँ प्लूरल इस्तेमाल करके अपना क्वेश्चन गलत कर लेते हैं। तो यहाँ आप पहले एग्जाम्पल देखें।
Mathematics, news, linguistics, optics. अब ये सब जो हैं सिंगुलर Noun हैं, लेकिन लगते प्लूरल हैं क्योंकि यहाँ पे एस का इजाफ़ा है, लेकिन ये एस का इजाफ़ा इनको प्लूरल नहीं बनाता। मैथमेटिक्स ऐसे ही लिखा जाता है, न्यूज़ न्यू नहीं कहा जाएगा, न्यूज़ ही कहा जाएगा। लिंग्विस्टिक्स हमेशा एस के साथ प्रोनाउंस होती है, इसी तरह ऑप्टिक्स भी। तो ये सिंगुलर Noun है। सेकंड हम देखते हैं, सेकंड पॉइंट हमारा, plural noun looks like singular. बहुत सारे Noun प्लूरल होते हैं लेकिन हमें सिंगुलर लगते हैं, लेकिन वो होते प्लूरल हैं। For example sun glasses. Sun glasses हम एक ही होता है, हम पहनते हैं, लेकिन उसमें दो ग्लासेस होते हैं, इसलिए वो प्लूरल है, इसलिए कभी उसमें हेल्पिंग वर्ब इज़ नहीं आएगा, आर ही आएगा हमेशा। सेकंड सीजर्स। सीजर्स में एस लगा होता है इसलिए वो भी प्लूरल है, क्योंकि सीजर एक चीज़ नहीं होती बल्कि वो दो चीज़ें मिलके सीजर्स बनाती हैं। इसी तरह हेडफोन्स ख़रीदते हम एक ही ये लगाते हैं, लेकिन एस लगा होता है तो वो भी प्लूरल है क्योंकि वो दो होते हैं, हम दोनों कानों में लगाते हैं। प्लायर्स, जो प्लायर होता है वो भी आप देखें तो ये दो होते हैं, तो यहाँ ये सारी चीज़ें होती प्लूरल हैं, लेकिन हमें Noun में ऐसा लगता है कि हम ये एक इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए ये सिंगुलर है। तो यहाँ हम बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं जब अब हम कोई भी सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं, उसमें कोई हेल्पिंग वर्ब लगाना होता है तो हम यहाँ सिंगुलर लगा देते हैं जबकि लगाना प्लूरल होता है। तो इन पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे से आप याद रखिएगा ताकि आपकी कोई गलती ना आए। I hope कि आपको Noun विद types और उसके कुछ बारीक पॉइंट्स अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। तो यहाँ हम अपनी वीडियो एंड करते हैं और एंड करने से पहले एक क्वेश्चन आपके लिए रखते हैं और आप इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। A teacher must have patience. The word teacher is what type of noun? आपने हमें बताना है कि टीचर इन तमाम Noun की types में कौन सी टाइप है। तो यहाँ तक हमारी वीडियो एंड होती है। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अगर पसंद आई और समझ आई तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर एंड कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.